स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों करंट करंट अफेयर्स के साथ साथ हम रीजनिंग की दुनिया में भी अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आ, अगर आपने करंट अफेयर्स की वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में आपके करंट अफेयर्स के वीडियोस भी डाले जा रहे हैं। हर डे आपको मॉर्निंग में एक करंट अफेयर का वीडियो दिया जा रहा है और उस करंट अफेयर के वीडियो जो है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब उसमें आपको सिर्फ सेलेक्टेड पॉइंट्स ही हम प्रोवाइड कर रहे हैं, जि, जितना आपके एग्जाम में आ सकता है एकदम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उन करंट अफेयर्स को आप जरूर देखें। और साथ ही साथ आपकी जो रीजनिंग की क्लास है ये भी आपकी डेली डेली बेसिस पर चलाई जा रही है, साथ में आपकी हिस्ट्री की क्लासेस भी कंटिन्यू कंटिन्यू चल रही हैं। आपको अगर लाइन से पढ़ना है तो आपकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट पर जाकर के आप सर्च करेंगे हिस्ट्री की क्लास है जो उसमें आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स की भी क्लास मिल जाएंगी, रीजनिंग की क्लास भी चल रही है, साथ ही साथ करंट अफेयर्स की क्लास भी चल रही है जो कि मैं पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, आइए हम अपने calender की ओर आगे बढ़ते हैं। हमने calender में क्या क्या पढ़ा था? calender में हमने डे निकालना देखा था, डेट निकालना देखा था। ठीक है, आज एक और टॉपिक मैं आपको calender में सिखाने जा रहा हूं और जो टॉपिक है दोस्तों वो है कि calender का रिपीटेशन, calender की पुनरावृत्ति। ठीक है, क्या है टॉपिक दोस्तों? वो है calender की पुनरावृत्ति। अब इसका मतलब क्या है सर? calender की पुनरावृत्ति का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है दोस्तों कि अभी कौन सा वर्ष चल रहा है हमारा 2021। 2021 का calender दोबारा हम कब उपयोग कर सकते हैं? 1996 का calender दोबारा कब उपयोग कर सकते हैं? ठीक है, 2018 का calender दोबारा कब उपयोग कर सकते हैं? उसको हम कहते हैं calender की पुनरावृत्ति। ठीक है, इसलिए calender को संभाल के रखिएगा ताकि आने वाले समय में दोबारा उसका उपयोग किया जा सके। आगे बढ़ते हैं। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों, देखिए, हम किसी भी वर्ष को अगर चार से भाग देते हैं तो संभावना क्या क्या आने की संभावना होती है? या तो जीरो आ सकता है, या तो एक आ सकता है, या तो दो आ सकता है, या तो तीन आ सकता है। अगर हम किसी भी संख्या को चार से भाग देते हैं तो क्या तो शेष आने की क्या क्या संभावना रहती है? या तो जीरो शेष बच सकता है, या तो एक शेष बच सकता है, या तो दो शेष बच सकता है, या तो तीन शेष बच सकता है, चार नहीं शेष बचेगा। एग्जाम्पल, अगर मैं 2007 की बात करता हूं, 2007 को अगर मैं चार से भाग देता हूं, ठीक, देखिए चार पंचे बीस कट गया, जीरो बचा, एक जीरो लगा दिए, सात उतर गया, चार एक कम चार, तीन शेष बचा। ठीक, कहने का मतलब है कि किसी भी किसी भी नंबर को अगर हम चार से जब डिवाइड करते हैं तो चार से एक कम उसकी पॉसिबिलिटी होती है कि उतनी संख्याएं शेष बच सकती हैं, जीरो एक दो तीन, बस इतनी ही चीजें आपको जाननी है। ठीक है, तो चार से भाग देने पर आपको ये चीज बस याद रखनी है, खेल यहीं से आपका calender खत्म हो जाएगा ये टॉपिक। देखिए, चार से भाग देने पर जब शेष शेष क्या क्या दोस्तों? एक तो आपका जीरो बचे, एक बचे, दो या तीन बचे, यही बच सकता है। अब आपको याद क्या रखना है, <coughs> इसको याद रखना पड़ेगा। अगर शेषफल जीरो आता है तो उसमें आपको 28 साल जोड़ देना है। अट्ठाईस, अगर किसी भी ईयर में अगर उसको आप चार से भाग दिए और चार से भाग देने पर शेषफल जीरो आ रहा है तो उस calender को हम दोबारा कभी उपयोग कर पाएंगे, तो उसमें 28 साल जोड़ दीजिएगा, तो उस calender को हम 28 साल बाद दोबारा उपयोग कर सकते हैं। दूसरा है दोस्तों, अगर शेष एक आए तो इसमें छह साल ऐड करना है। ठीक। और तीसरा है, अगर शेष दो या तीन बचता है तो इसमें आपको ग्यारह साल जोड़ना है। ठीक है, अगर किसी भी वर्ष को चार से भाग देने पर जब शेष जीरो बचेगा तो 28 साल जोड़ देंगे, एक बचेगा तो छह साल जोड़ देंगे, दो या तीन शेष बचेगा तो ग्यारह साल उसमें ऐड कर देंगे। ठीक, फॉर एग्जाम्पल 2021 का calender दोबारा कब उपयोग होगा या किया जा सकेगा, ऐसे भी आपसे प्रश्न पूछता है एग्जाम में। देखिए 2021 का calender दोबारा कब उपयोग कर पाएंगे दोस्तों, तो चुपचाप 2021 को आपको चार से भाग दे देना है। आइए 2021 लिखे, चार से भाग दे देते हैं, चार पंचे बीस, पूरा कट गलो, का बचेगा जीरो दो, यहाँ पे जीरो लगा दिए तो जीरो लगाने के बाद क्या उतार सकते हैं हम, इक्कीस उतार सकते हैं, क्योंकि ये तो कटेगा नहीं। अरे सॉरी सॉरी सॉरी, दो उतारे थे, ठीक है। अब चार पंचे बीस, मतलब एक बच गया शेष दोस्तों। अब ध्यान क्या देना है, अगर एक शेष बचा है तो इसमें छह साल जोड़ देंगे, छह साल जोड़ देंगे मतलब 2021 का जो calender है दोस्तों आपका, तो 2021 और एक शेष बचा है मतलब उसमें छह साल जोड़ना है, 2021 में छह जोड़ दीजिए तो वर्ष 2021 का जो calender होगा वो वर्ष 2027 में उपयोग किया जा सकेगा। ऐसे ही एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे मान लीजिए उन्नीस सौ चौरानवे का calender, ठीक है, बोलता है उन्नीस सौ चौरानवे का calender दोबारा कब उपयोग होगा। फिर दोस्तों वैसे ही करते हैं, चलिए ये लीजिए उन्नीस सौ चौरानवे लिखा मैंने यहाँ, इसको चार से भाग दे देता हूँ, चार चौक सोलह, तीन नौ, चार अट्ठे बत्तीस, चार नौ छत्तीस, तीन चार, ठीक है, चार अट्ठे बत्तीस। अब देखिए दोस्तों आपको खुद समझ में आ जाएगा शेष कितना बच रहा है, तो शेष बच रहा है दो, और दो और तीन के कंडीशन में हमको क्या जोड़ना है दोस्तों, ग्यारह साल जोड़ना है। तो दो और तीन के केस में ग्यारह साल जोड़ना है, तो उन्नीस सौ चौरानवे में हम ग्यारह साल जोड़ देंगे मेरे भाई, चार एक पाँच, नौ एक दस, नौ एक दस, एक एक दो, तो 2005 में उन्नीस सौ चौरानवे के calender का इस्तेमाल किया जा सकेगा। अब आपके लिए होमवर्क क्या है दोस्तों कि 2016 का calender कब इस्तेमाल किया जाएगा दोबारा। 2016 का calender जो है दोस्तों वो दोबारा कब उपयोग हुआ, ये आपका होमवर्क है। इसको आपको अगर सॉल्व कर लेते हैं तो आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो ये आपका calender का लास्ट टॉपिक था। इसके बाद मैं calender का सिर्फ एक वीडियो और लेकर के आऊंगा। इसमें अब कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं बचा है calender में। calender में हम सिर्फ क्या करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो लगभग तीन चार पांच सवाल जो भी रहेगा अगले वीडियो में आपको उस चीज़ कवर कराऊंगा। बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक घर पे रहें, स्वस्थ रखें, स्वस्थ रहें और सबकी देखभाल करें और घर से बाहर ना निकलें जब तक ही अनावश्यक आपको बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।